जय हिंद दोस्तों। तो इस सेशन के माध्यम से आपको दक्षिण अमेरिका देखना है, जो जनसंख्या की दृष्टि से पांचवा क्रम और महाद्वीपों का क्रम देखा जाए तो चौथा है। महाद्वीप का क्रम बोला जाए तो सबसे बड़ा एशिया और सबसे छोटा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। एशिया के बाद अफ्रीका दूसरा है, तीसरा उत्तरी अमेरिका, चौथा दक्षिण अमेरिका जिसकी बात अभी हो रही है, और अंटार्कटिका उसके बाद छठे क्रम पर यूरोप आता है। यदि देखा जाए यूरोप सबसे अमीर है, मतलब ये धनवान है, और सबसे गरीब आपका अफ्रीका महाद्वीप है। तो ये आपको थोड़ा सा जानकारी रखना है। ऑस्ट्रेलिया और यूरोप की बात करें तो यूरोप में एक भी मरुस्थल नहीं है, ऑस्ट्रेलिया में मरुस्थल पाए जाते हैं। यदि अब यहाँ से ऐसा क्वेश्चन बन सकता है कि दक्षिण अमेरिका से कौन-कौन सी रेखा गुजरती है, जैसे यहाँ से इक्वाटर से एक रेखा गुजर रही और यहाँ से एक रेखा गुजर रही है, तो कौन-कौन सी रेखा गुजरती है आप इसको बोल सकते हो विषुवत रेखा, और ये मकर रेखा चिली, पराग्वे, अर्जेंटीना और ब्राज़ील से गुजरते हुए ये मकर रेखा गुजरती है। तो पहला क्वेश्चन यहाँ से ये बनता है कि विषुवत रेखा दक्षिण अमेरिका के किन-किन देशों से होकर गुजरती है। तो सबसे बड़ा यहाँ आपको दिख रहा होगा ये ब्राज़ील है, तो ब्राज़ील से, इक्वाडोर से और कोलंबिया से, ये कोलंबिया दिख रहा है, तो कोलंबिया ये तीन देश हैं जिससे विषुवत रेखा होकर ये दक्षिण अमेरिका के देश से गुजरते हैं। तो तीन देश आपको ध्यान रखना है, इक्वाडोर, इक्वाटर, ऐसे ध्यान रखना है ना कि इक्वाडोर से इक्वाटर जाता है, जहाँ से कोलंबिया आगे है, और सबसे बड़ा जो देश है दक्षिण अमेरिका का ब्राज़ील। अब ब्राज़ील ऐसा देश है, इससे मकर रेखा भी और विषुवत रेखा भी गुजरती है। विषुवत रेखा की बात करें तो चार देश, चिली जिसको कॉपर राजधानी बोला जाता है, अर्जेंटीना जहां पंपास घास के मैदान पाए जाते हैं, पराग्वे और ब्राज़ील की बात हुआ है। तो ये चार देश हैं जिससे मकर रेखा गुजरती है और ये तीन देश हैं जिससे विषुवत रेखा गुजरती है। मकर रेखा और ये विषुवत रेखा की बात किया जाए, जिसमें कर्क रेखा ये ऊपर रहता है, मध्य में आपका विषुवत रेखा, यहाँ पर ये मकर रेखा। तो ये तीन रेखा प्रमुख हैं, इसके ऊपर ये उत्तरी ध्रुव और ये दक्षिणी ध्रुव बोला जाता है, जैसे कि ये सभी जानते भी हैं। ऐसी रेखा को अक्षांश बोलते हैं और ऐसी रेखा को देशांतर बोलते हैं। देशांतरों की संख्या की बात किया जाए तो ये 360 है और अक्षांशों की संख्या की बात किया जाए तो टोटल 181 है भूमध्य रेखा को लेकर। जैसे ही ध्रुवों पर ये टेम्परेचर अधिक होता है, जैसे आप ध्रुवों की ओर जाओगे टेम्परेचर कम होगा, चाहे आप उत्तरी ध्रुव पर जाएं या दक्षिणी ध्रुव पर। बात है कि एशिया, तो एशिया महाद्वीप से कौन-कौन सी रेखा गुजरती है, तो आर्कटिक और कर्क और विषुवत रेखा ये गुजरता है। अफ्रीका से बात करें, एक ऐसा महाद्वीप है अफ्रीका महाद्वीप जिससे तीनों रेखाएं गुजरती हैं, कर्क रेखा, विषुवत रेखा और मकर रेखा। तो एक ऐसा महाद्वीप जिससे तीनों रेखाएं गुजरती हैं, तो आप इनको बोल सकते हो कौन सा, अफ्रीका महाद्वीप। उत्तरी अमेरिका की बात करें तो यहाँ से कर्क रेखा और वो आर्कटिक जो वृत्त होता है ऊपर वाला हिस्सा, ये यहाँ से गुजरता है। अब बात किया जाए अंटार्कटिका तो ये इस पर कुछ भी नहीं संभव। यूरोप की बात करें तो ये भी आर्कटिक वृत्त में आता है। बाकी ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो यहाँ पर ये मकर रेखा गुजरता है। तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप सबसे छोटा है, ये आपको ध्यान रखना है। यदि बात किया जाए देश की तो यहाँ पर टोटल कुल देश तेरह हैं। यदि कुल देश तेरह हैं तो यहाँ ब्राज़ील जो है कि क्षेत्रफल से सबसे बड़ा भी है, ये आपको ध्यान रखना है। कुल देश तेरह है, ब्राज़ील क्षेत्रफल की दृष्टि से बड़ा है और क्षेत्रफल की दृष्टि से जो सबसे छोटा देश है ये फ्रेंच गुआना है। कहाँ पर है, इसको जूम करके ये देख लेते हैं। ये देखिए फ्रेंच गुआना यहाँ पर दिख रहा है, ए ए तो ये सबसे छोटा है, ये आपको ध्यान रखना है। और सबसे बड़ा ब्राज़ील को। चलिए जूम इन करते हैं पहले। चलिए यदि बात किया जाए कि कौन-कौन से देश हैं जो ब्राज़ील से सीमा साझा नहीं करते हैं, लगभग तो सारे देश ही सीमा साझा करते हैं। तो बोलिविया और पराग्वे यहाँ से देख लेते हैं, बोलिविया और ये पराग्वे नहीं, ये ध्यान रखना है, बोलिविया पराग्वे ये समुद्री सीमा साझा नहीं करते हैं, समुद्री सीमा साझा साझा नहीं करते, ये ध्यान रखना है। अब ब्राज़ील से कौन-कौन से देश स्पर्श नहीं करते हैं, एक आपका चिली है, आप पेन कॉपी साथ में रखिए। देखिए पहला क्वेश्चन पूछेगा कौन-कौन से ऐसे देश हैं जो लैंडलॉक कंट्री हैं, या ऐसे पूछ लेगा जो बाहरी सीमा से साझा नहीं करता है, समुद्री सीमा से। तो वो बोलिविया और पराग्वे है जो कि अंदर है, यहाँ पर एक है और पराग्वे है, पहला आप लिख सकते हैं। दूसरी बात किया जाए तो चिली इक्वाडोर ये क्या है, ब्राज़ील को स्पर्श नहीं करते। चिली इक्वाडोर, यहाँ पर देखिए ये आपका इक्वाडोर और ये चिली लंबा सा, ये ब्राज़ील को स्पर्श नहीं करते हैं। मतलब दो देश ब्राज़ील को स्पर्श नहीं करते हैं। यहाँ पर टोटल कितने, तेरह देश, और दो देश नहीं है तो कितने देश ब्राज़ील से स्पर्श करेंगे, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। पुनः क्वेश्चन को सुन सकते हैं। तेरह देश हैं जिसमें दो देश ब्राज़ील को स्पर्श नहीं करते हैं, तो बताइए ब्राज़ील को कितने देश स्पर्श करते हैं। कमेंट बॉक्स खुला है, कमेंट करिए, तब तक आगे बढ़ा जाए। चलिए चलिए वो तेरह देश कौन से हैं उनके एक बार नाम देख लेते हैं यहाँ पर जूम करके। चलिए थोड़ा सा यहाँ से पहला देश दिख रहा होगा Colombia, Venezuela, Guyana, Suriname, French Guiana. ये बड़ा सा आपको ब्राजील दिख रहा होगा, इक्वाडोर। नंबरिंग करते जाइए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और यहाँ पर पेरू आठ, और थोड़ा सा चलिए आठ, बोलिविया नौ हो जाएगा, चिली दस, पराग्वे ग्यारह, यहाँ पर ये बारह और ये उरुग्वे तेरह। तो यहाँ पर ये तेरह देश हैं, अर्जेंटीना को लेकर तेरह देश हैं। तो तेरह देश ब्राज़ील से दो देश नहीं लगे हैं, तो बताइए कितने देश ब्राज़ील से स्पर्श या सीमा साझा करते हैं। यहाँ से क्वेश्चन और बनेगा ऊपर आकर कि उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका को कौन जोड़ता है, ऐसे भी क्वेश्चन बन जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ये पनामा देश है, तो पनामा देश ही जो कि कोलंबिया से लगा है, ये उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका को जोड़ता है। ये लोकेशन की बात किया जाए, चलिए लोकेशन की बात किया जाए, यहाँ से देखते हैं तो दक्षिण अमेरिका के पश्चिम में प्रशांत महासागर है। दिशा आपको ऐसे लिखना है, ये उत्तर, ये दक्षिण, ये पूर्व, ये पश्चिम। तो पश्चिम में ये आपका क्या है, प्रशांत महासागर है, ये ध्यान रखना है। और यही प्रशांत महासागर से लगा हुआ ये एंडीज पर्वत श्रृंखला है, जो कि सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। और ऊंचाई की बात करें तो माउंट एवरेस्ट ये सबसे ऊंचा है, जो कि एशिया में स्थित है। हिमालय के बाद दूसरी ये सबसे ऊंची श्रृंखला है और हिमालय सबसे ऊंची है। ठीक है, ध्यान रखना है सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है, तब आपका आंसर होगा एंडीज पर्वत श्रृंखला। और यदि पूछेगा कि विश्व की दूसरी सबसे ऊंची श्रृंखला कौन सी है, तब भी आपका आंसर होगा एंडीज। तो हिमालय ये क्या है, आपकी सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है। तो नवीन मोड़दार ये पर्वत का उदाहरण है एंडीज पर्वत, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए कमेंट करिए, हाँ कमेंट है, ब्राजील से कितने देश लगे हैं, दो देश नहीं लगे हैं तो दस देश लगे हैं, ग्यारह नहीं होगा क्योंकि एक ब्राजील स्वयं है, ये ध्यान रखना है। आपका जो सही आंसर होगा वो टेन होगा, मतलब दस देश लगे हैं। दो देश स्पर्श नहीं करते थे तो काफ़ी लोगों का आंसर ग्यारह, जो कि गलत है, दस ही होंगे, ये आपको ध्यान रखना है। यदि बात करें भूकंप एवं ज्वालामुखी का जो उदाहरण है तो कोटोपैक्सी है।
तो कोटोपैक्सी जो कि इक्वाडोर में स्थित है, यहाँ से आप मैप में देख सकते हैं, ये इक्वाटर है। मैप को साथ में रखिए, ये इक्वाटर गया है, इसी के मध्य में इक्वाटर पर ही स्थित है कोटोपैक्सी। मैप को साथ में रखिए, हो सकता है इसमें आपको शॉप ना दिखे। तो सक्रिय ज्वालामुखी का ये सबसे ऊंचा और सक्रिय ज्वालामुखी का उदाहरण है, ये आपको ध्यान रखना है। चिम्बोराजो चोटी इक्वाडोर की सबसे ऊंची चोटी है, यहीं पर स्थित है चिम्बोराजो, ये आपको ध्यान रखना है। ओजोस डेल सलाडो जो कि चिली और ये अर्जेंटीना के मध्य है, चिली और अर्जेंटीना के मध्य है ओजोस डेल सलाडो, यहाँ पर ये है, ये, ये स्थित है। तो ये ध्यान रखना, ओजोस डेल सलाडो जो कि चिली अर्जेंटीना के मध्य स्थित है और ये मृत्यु ज्वालामुखी का उदाहरण है। यदि अब पूछ लेता है कि दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी की बात किया जाए तो एकांकागुआ है, जो कि एंडीज पर्वत पर स्थित है और यह दक्षिण अमेरिका की सर्वोच्च चोटी है, जो कि अर्जेंटीना के इसी चिली और अर्जेंटीना के मध्य स्थित है। ये इसका करंट लोकेशन की बात करें एकांकागुआ का, तो ये अर्जेंटीना में ही है। वैसे ये पर्वत की बात किया जाए तो ये चिली और अर्जेंटीना ऊपर ये जाकर बोलिविया जिसकी राजधानी लापाज है और ऊपर इक्वाडोर तक ये फैला हुआ है एंडीज पर्वत श्रृंखला। यदि बात किया जाए पेंटागोनिया का, तो ये मरुस्थल पठार है, ये वृद्ध छाया प्रदेश का उदाहरण है। और पेंटागोनिया यहाँ आप मैप में देख सकते हैं, पेंटागोनिया ये देखिए, पेंटागोनिया सबसे नीचे मैप में सबसे नीचे ये पेंटागोनिया का मरुस्थल है। ये कहाँ पर स्थित है अब आपको लोकेशन पता ही होगा, अर्जेंटीना में स्थित है। और यह वृद्ध छाया प्रदेश का उदाहरण है, मतलब यहाँ वर्षा नहीं होता है और पशुपालन किया जाता है जिसमें मांस ऊन की प्राप्ति होता है। केप हॉर्न साउथ अमेरिका का ये दक्षिणतम शहर है, यहाँ पर ये नीचे स्थित है। केप हॉर्न ध्यान रखना साउथ अफ्रीका के दक्षिणतम शहर माना जाता है। चलिए अब बात किया जाए, हाँ चलिए इसको हटा दें जूम। चलिए तो पंपास घास के मैदान जैसे कि यहाँ पर दिख रहा होगा, पंपास घास के मैदान, पिन किधर गया भाई, हाँ ये दिख रहा है। तो पंपास घास के मैदान ये शीतोष्ण और उपोष्ण कटिबंध में स्थित है। ये गेहूं की खेती यहाँ पर की जाती है, सबसे ज़्यादा गेहूं का उत्पादन यहीं पर होता है, इसीलिए इसको रोटी का कटोरा भी बोला जाता है। अब बात किया जाए ब्राजीलियन उच्च भूमि का, ब्राजीलियन उच्च भूमि का यहाँ पर ये देख सकते हैं, चलिए, ब्राजीलियन उच्च भूमि का ये आपका पठार है, ये खनिज संसाधन की दृष्टि से जाना जाता है। यहाँ पर कंपोज घास के मैदान भी पाए जाते हैं ये ऊपर वाले हिस्से पर, और ये लेटेराइट मृदा पाई जाती है जो चाय कॉफ़ी के लिए सबसे ज़्यादा कारगर साबित होती है, चाय खेती के लिए, चाय कॉफ़ी की खेती के लिए। यहीं पर साओ पोलो बंदरगाह से कॉफ़ी का निर्यात किया जाता है और एक संटोस भी है यहीं से बंदरगाह से। बंदरगाह कहेंगे जहाँ पर नाव का आमन गमन हो, आयात निर्यात हो जल के माध्यम से। यहीं पर सेंटोस और साओ पोलो बंदरगाह स्थित है जहाँ से कॉफ़ी का निर्यात किया जाता है। चलिए कुछ और बातों को देखते हैं। गुआना उच्च भूमि की बात करें तो यहाँ पर ये स्थित है, ध्यान देना। तो गुआना आप मैप को साथ रखिए तभी आपको समझ में आएगा, क्योंकि इसमें हो सकता है आपको थोड़ा हल्का दिखे। तो गुआना उच्च भूमि जो कि वेनेजुएला और फ्रेंच गुआना के मध्य स्थित है, ये घास के मैदान है। यहाँ पर लानोस घास के मैदान पाए जाते हैं जो खनिज तेल एवं प्राकृतिक गैस के भंडार के लिए जाने जाते हैं। ये बात किया जाए घास के मैदान तो ध्यान रखना कंपोज घास के मैदान जो ब्राजीलियन उच्च भूमि के मध्य पाया गया, और पंपास घास के मैदान जो अर्जेंटीना यहाँ नीचे ध्यान रखना यहाँ पर पाया गया, ये पंपास घास के मैदान। और बात किया जाए कि लानोस घास के मैदान तो ऊपर ये आपको गुआना क्षेत्र में, मतलब वेनेजुएला फ्रेंच गुआना के क्षेत्र में पाया जाता है। तो तीन घास के मैदान ध्यान रखना, पंपास, लानोस और आपको एक और कंपोज घास के मैदान। तो यहाँ पर तीन घास के मैदान आपको ध्यान रखना है। चलिए, तो एक पॉइंट आपको यहाँ से और याद कर लेना है वेनेजुएला से कि माराकाइबो झील है जो दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी झील है, ये आपको ध्यान रखना है। अब बात किया जाए कि सबसे ऊंची राजधानी कौन सी है, तो सबसे ऊंची राजधानी लापाज है। लापाज किसकी राजधानी है? ये बोलिविया की राजधानी है। लापाज और पेरू के बीच में टिटिकाका झील है जो कि विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित यह झील है। तो आपको ध्यान रखना है पेरू और बोलिविया के मध्य टिटिकाका झील है। पेरू की राजधानी लीमा है और बोलिविया की राजधानी लापाज है। लापाज विश्व की सबसे ऊंची राजधानी भी है और विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? टिटिकाका झील है जो पेरू और बोलिविया के मध्य स्थित है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं।
बात किया जाए अटकामा मरुस्थल का तो ये मकर रेखा पर है जो चिली और पेरू के मध्य में है। यहाँ पर आप इसका लोकेशन देख सकते हैं, ये अटकामा मरुस्थल है यहाँ पर। तो अटकामा मरुस्थल ये चिली और पेरू के मध्य जो विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल है, ये आपको ध्यान रखना है। कौन सा? अटकामा मरुस्थल। और विश्व का सबसे बड़ा मतलब सबसे शुष्क शहर यहाँ पर अरीका है जो कि चिली में स्थित है। चिली आपको ये लंबा सा दिखता होगा, मतलब चिली में स्थित जो अरीका शहर है विश्व का सबसे शुष्क शहर है। यहाँ से कॉपर की प्राप्ति सबसे ज़्यादा किया जाता है, जो आपका क्षेत्र है अटकामा मरुस्थल, तो यहाँ से कॉपर की प्राप्ति सबसे ज़्यादा किया जाता है। इक्विक को विश्व की कॉपर राजधानी बोला जाता है, ये आपको नोट पॉइंट कर लेना है। चलिए नेक्स्ट देखा जाए तो अमेज़न नदी की बात की जाए तो अमेज़न नदी ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में अपना जल गिराती है। यहाँ ऊपर आ जाते हैं, ये देखिए। चलिए तो अमेज़न नदी ये अपना जल कहाँ गिराती है? उत्तरी अटलांटिक महासागर में अपना जल गिराती है। तो अमेज़न नदी की बात करें तो ये विश्व की सबसे चौड़ी नदी है और सबसे लंबी नदी की बात करें तो नील नदी है जो कि अफ्रीका में स्थित है। और मिस्र, रूस की, हाँ, मिस्र की राजधानी काहिरा में अपना जल वहाँ इंड में गिराती है। वहीं पर आपका ये लाल सागर और भूमध्य सागर के मध्य वो जल गिराती है और लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ने वाला जो नहर है जिसको स्वेज नहर बोला जाता है। और जो एंट्री द्वार है आपका भूमध्य सागर का एंट्री द्वार है उसको जिब्राल्टर जल संधि बोला जाएगा, वो आपको अफ्रीका में बताया जाएगा। चलिए इस बात को अभी देखना है कि अमेज़न नदी जो एंडीज पर्वत श्रृंखला से निकलकर, यहाँ इस पर्वत श्रृंखला से निकलकर एंडीज पर्वत श्रृंखला है, अपना जल कहाँ गिराती है? उत्तरी अटलांटिक महासागर में। विश्व की सबसे चौड़ी, चौड़ी का मतलब इसमें अधिक जल आता है। ये आपका अमेज़न का मुहाना भी देख सकते हैं, यहाँ पर चित्र में दिखाया गया। तो पेरू और ब्राज़ील दो ऐसे देश से ये होकर गुजरती है यह नदी, और विश्व से सबसे बड़ी है और दूसरी सबसे लंबी नदी इसको बोला जाता है। विषुवत रेखा के समीप ये प्रवाहित होती है। यहाँ पर तापमान अधिक होता है और वनस्पति सघन पाया जाता है। ये सघन क्यों पाया जाता है? जब तापमान अधिक होगा तो वर्षा भी अधिक होगा, जब वर्षा अधिक होगा तो यहाँ सदाबहार वन पाए जाते हैं। और जो यहाँ पर वन पाए जाते हैं इस वन को सेलवास वन कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, सेलवास वन कहते हैं, इस बात को आपको ध्यान रखना है। ये देखिए सेलवास लिखा भी है, तो यहाँ पर जो वन पाया जाता है इसको सेलवास बोला जाता है।
चलिए, तो सदाबहार जो वन होता है यहीं पर एक मानोस शहर है, वहाँ पर रबर और चंदन की प्राप्ति होता है। तो एंजिल एकैरा नदी पर स्थित वेनेजुएला के पास है एंजिल जलप्रपात, इसको भी आप नोटेड पॉइंट करना है। एंजिल जलप्रपात विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, यहाँ से देख सकते हैं। ये एंजिल जलप्रपात का यहाँ पर फोटो भी है यहाँ पर, तो ये आपको ध्यान रखना है एंजिल जलप्रपात, ऐसा कुछ इसका चित्र है। एंजिल जो जलप्रपात है कैरा नदी वेनेजुएला के पास स्थित है और ये विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट, अब बात किया जाए कि ब्राजीलियन उच्च भूमि का, तो ये कंपोज घास के मैदान, यहाँ पठार और खनिज संसाधनों की दृष्टि से ये मजबूत है। और वाल्डेस प्रायद्वीप की बात करें तो दक्षिण अमेरिका का ये सबसे गहरा स्थान है। तो कुछ ये पॉइंट था, आपको वीडियो को पुनः देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।